अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं आपके साथ बहुत ही इंटरेस्टिंग dessert की रेसिपी शेयर करूंगी फ्रेंड्स। तो रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने ली हूँ Lotus Biscoff बिस्किट। तो आज हम जो रेसिपी बनाएंगे वो इसी से ही बनाएंगे। तो ये 250 ग्राम की आती है और इसमें से हम आधा यूज़ करेंगे। तो मैं मिक्सर जार में जो है आधी बिस्किट की पैकेट जो है वो डाल दूंगी और इसको हम पीस लेंगे। तो देखिए अभी ये बिस्किट जो है आ, पीस कर रेडी हो गया। इसको हम साइड में रख देंगे और एक छोटा सा बॉल लेंगे। इसमें हम दो चम्मच vanilla custard powder डालेंगे और तो कस्टर्ड बनाने के लिए यहाँ पे मुझे आधा लीटर दूध का इस्तेमाल लगा है। तो उसी में से मैं थोड़ा सा दूध जो है custard powder में डाल दूंगी और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और बाकी का दूध जो है हम कस्टर्ड बनाने में इस्तेमाल करेंगे। और custard powder को जो है अच्छे से ये दूध में मिक्स करके ले लेंगे। तो मैंने यहाँ पे custard powder जो है vanilla फ्लेवर का ली हूँ और ये भी अच्छे से मिक्स हो गया है। इसको अब साइड में रखेंगे और गैस को ऑन करके हम कढ़ाई रख देंगे और जो दूध आ, लिए थे वो अब इसमें डाल देंगे और इसमें हम दो से तीन चम्मच में शक्कर डाल देंगे। शक्कर आप अपने टेस्ट के हिसाब से लीजिए। और इसी में जो custard powder को हम घोल के रखे थे वो अब इसमें डाल देंगे। और ये दो से पाँच मिनट में जो है हमारा ये कस्टर्ड बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो कस्टर्ड डालने के बाद जो है अच्छे से इसको मिक्स करते जाएंगे, वरना जो है इसमें लम्स आ जाएगा तो हमारा कस्टर्ड पूरा ख़राब हो जाएगा। तो गैस की फ्लेम को हम लो रख के इसको पकाएंगे। तो देखिए अब इसमें बॉईल आना शुरू हो गया है। तो बस ये दो से तीन मिनट में ही हमारा कस्टर्ड जो है बनकर बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो अभी और दो मिनट हम इसको पकाएंगे। और ये देखिए दो मिनट बाद जो है हमारा कस्टर्ड बिल्कुल रेडी हो गया है। बस इतना ही हमें थिक करना है। अब मैं गैस को जो है बंद कर दूंगी और इसको अब हम ठंडा करने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए आप कितना थिक है। तो गैस को जो है मैंने बंद कर दी हूँ। अब इसमें मैं दो से तीन ड्रॉप जो है vanilla essence डालेंगे और इसको अब ठंडा करने के लिए रख देंगे। तब तक हम एक दूसरा बॉल लेंगे, इसमें हम whipping cream डालेंगे एक कप।
तो ये whipping cream जो है मीठी होती है तो इसलिए यहाँ पे मैं शुगर नहीं डाल रही हूँ। अगर आप जो whipping cream यूज़ करें बिना शुगर वाली तो उसमें आप शुगर डाल के इसको विप कर सकते हैं। तो इसमें है इसमें दो से तीन ड्रॉप जो है vanilla essence डाल दी हूँ। और vanilla essence डालने के बाद इसको इलेक्ट्रिक बीटर से हम स्लो पे इसको बीट कर लेंगे। और अच्छे से ये सॉफ्ट पिक्स आने तक इसको हम बीट कर लेंगे। तो देखिए अच्छे से हमारी विप हो चुकी है क्रीम। तो मैं इसको अब साइड में रख दूँगी। और इस तरह हम एक पाइपिंग बैग में क्रीम को जो है भर के साइड में रख देंगे। और इसके अंदर मैंने एक स्टार वाला नोज़ल जो है वो डाली हूँ। आप नोज़ल के बिना भी इसको बना सकते हैं। मेरे पास था तो मैंने वो इस्तेमाल किया, अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात, आप इसको डायरेक्ट भी बना सकते हैं। तो अब ये देखिए पाइपिंग बैग हमारी बिल्कुल रेडी हो गया है। तो जिस कंटेनर में या जिसमें आपको सेट करना है वो आप बॉल कंटेनर जिसमें भी आपको सेट करना है उसमें जो सबसे पहले हम इस तरह आ, बिस्किट डाल देंगे। जो बिस्किट को हमने पीस के रखे थे वो इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसको डालने के बाद जो है सब अच्छे से इसको फैला देंगे इस तरह, ताकि जो इसकी लेयर है वो अच्छे से दिखे। जब ये सेट हो तो ये दिखने में बहुत अच्छी लगती है, तो इसीलिए हम इसको अच्छे से इसके किनारों में जो है सेट कर देंगे। तो ये बिस्किट डालने के बाद जो है इसके ऊपर हम कस्टर्ड डालेंगे। जो कस्टर्ड हमने रेडी करके रखे थे वो अब थोड़ा ठंडा हो गया है, तो वो अब इसमें हम एक एक चम्मच डालेंगे। फिर उसके बाद हम कम लगेगा तो हम इसमें और थोड़ा डालेंगे। तो ये बहुत ही टेस्टी बना था, आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताना आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो ये देखिए अब मैंने थोड़ा और इसमें डाल दी हूँ और अभी ये कस्टर्ड डालने के बाद जो इसके ऊपर हम वापस से एक लेयर जो है बिस्किट की डालेंगे। तो दूसरी लेयर बिस्किट की डालने के बाद भी इसको वैसे ही हम इसको फैला देंगे ताकि हमारी लेयर्स जो है कस्टर्ड बिस्किट की जो है वो अच्छे से दिखे। और इसके बाद हम जो क्रीम को जो है पाइपिंग बैग में भर के रखे थे वो अब इसके ऊपर हम डाल देंगे। तो ये देखिए मैंने स्टार वाला नोज़ल इस्तेमाल की हूँ।
तो whipping cream जो है अच्छे से इस पर डालने के बाद जो है, जो बिस्किट है उसको हाथ से ही क्रश करके हम इसके ऊपर गार्निश कर देंगे और हमारा जो है lotus Biscoff dessert जो है बिल्कुल रेडी हो गया है। तो आप लोग इसको दो से तीन घंटे के लिए इसको फ्रिज में रखें, उसके बाद आप इसको एंजॉय करें। तो फ्रेंड्स, रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करें। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।